Welcome back to my channel friends. तो गाइस जो WordPress का सीरीज हमने स्टार्ट किया है उसका ये सिक्स वीडियो है। अगर बाकी के वीडियो आपने नहीं देखे हैं WordPress से रिलेटेड तो आई बटन पे मैं प्लेलिस्ट की लिंक दे दूंगा, आप वहां पे क्लिक करके पूरी प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो। तो गाइस इस सीरीज में या इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि आप किस तरह से WordPress की Setting कर पाओगे अपने blogging के लिए, कौन सी Setting आपको करनी चाहिए जिससे आपका blogging अच्छी तरह से स्मूथली चल सके। तो सारी चीजें इस वीडियो में क्लियर होगी गाइस। और अगर आप न्यू हो इस चैनल पे तो हमने blogging से रिलेटेड कोर्स स्टार्ट किया है जिसमें हम लोग का फर्स्ट चैप्टर WordPress tutorial हमने स्टार्ट कर दिया है। तो अगर आप हमारे चैनल के साथ जुड़ना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को आप प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि आने वाले दिनों में वीडियो आपको मिले तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो गाइस मेरा नाम है शाहरुख शेख, आप देख रहे हो Trends Gyan। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो चलिए गाइस हम लोग देख लेते हैं WordPress Setting किस तरह से आप यहाँ पर कर पाओगे, सारी चीज़ें हम क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो सिंपल यहाँ पर चले जाते हैं सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको बहुत सारी सेटिंग्स यहाँ पे देखने मिलेगी, जैसे जर्नल हो गया, राइटिंग हो गया, रीडिंग हो गया। तो वन बाय वन हम लोग सब चीज़ें देखेंगे। तो जनरल Setting में देख लेते हैं आप। जनरल Setting में आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने मिलेगा, जिसमें आप यहाँ पर साइट टाइटल लिख सकते हो, जो भी आपके वेबसाइट का टाइटल है। जैसे मैं आपको यहाँ पे विजिट करके बता दूँ, एक एग्जाम्पल के तौर पे साइट बनाई गई है गाइस। जैसे यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये साइट का नाम दिया है, जैसे आइसक्रीम वाला। तो यहाँ पर सिंपल हम लोग यहाँ पर आइसक्रीम करके साइट टाइटल का नाम लिख देंगे। और टैगलाइन अगर आपका कोई है, जैसे आपकी वेबसाइट किस बारे में है उसका टैगलाइन अगर है तो आप उसको भी वहाँ पर नीचे मेंशन इजीली कर पाओगे। ठीक है गाइस, तो इसी तरह से आपको यहाँ पर करना है। उसके बाद आपको WordPress एड्रेस जो यूआरएल रहेगा, जो आपके वेबसाइट का डोमेन रहेगा, उसी को आपको वहाँ पर से कॉपी करके पेस्ट यहाँ पर कर देना है WordPress एड्रेस में। ठीक है, ये आप यहाँ पर देख पा रहे हो, यहाँ पर ये जो एड्रेस है ना, ये वाला एड्रेस, तो यही एड्रेस आपको कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करना है। ठीक है, उसके बाद आता है साइट एड्रेस। तो साइट एड्रेस का जो यूआरएल है, जो आपने ऊपर पेस्ट किया है सेम टू सेम वही रखना है, कुछ चेंजेस आपको नहीं करना है, सेम इट इज़ रहेगा। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है आपका यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन ईमेल एड्रेस। तो आपने जब भी होस्टिंग या आपने जब भी लॉगिन के लिए जो ईमेल एड्रेस यूज़ किया था उसको यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो जब मेंबरशिप है गाइस, तो देखो यहाँ पर अगर आप मेंबरशिप में यहाँ पर एनीवन कैन रजिस्टर पे सिलेक्ट कर लोगे तो जो व्यूअर्स आपके साइट पे आएगा तो वहाँ पर वो रजिस्टर कर पाएगा। और जो न्यू यूज़र आपके आएगा तो आप उसका रोल यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे आपको सब्सक्राइबर रखना है, कंट्रीब्यूटर रखना है या मॉडरेटर रखना है, एडिटर रखना है, उस हिसाब से। तो आप व्यूअर्स के लिए कर रहे हो तो आपको यहाँ पर सिंपल सब्सक्राइबर करना है। ये सब्सक्राइबर आपका सिर्फ यहाँ पर पेज को रीड कर पाएगा, कमेंट्स कर पाएगा, ये सारी चीज़ें कर पाएगा, बट मॉडिफाई वगैरह वो नहीं कर पाएगा। तो डेट फॉर्मेट और टाइम फॉर्मेट आप यहाँ से आपके हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। ये कुछ इतना बड़ा Setting करने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर आपको। उसके बाद आते हैं रिटर्न Setting में। रिटर्न Setting में आप डिफ़ॉल्ट फर्स्ट कैटेगरी, जैसे आपको यहाँ पर कौन से कैटेगरी में आपके पोस्ट को आपको डालना है तो आप डिफ़ॉल्ट कर सकते हो।
आपको बार बार सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिंपल आप यहाँ पर जो भी कैटेगरी आपकी सिलेक्ट कर सकते हो। डिफ़ॉल्ट पोस्ट फॉर्मेट आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको कहाँ पर पोस्ट करना है। आप जैसे कि स्टैंडर्ड है या आपको जैसे भी रहेगा उस हिसाब से आप Setting सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद एडिट फॉर ऑल यूज़र करके दिया गया है यहाँ पर, तो हम लोग क्लासिक एडिटर पर ही रखेंगे, कहीं यहाँ से आपको सिलेक्ट नहीं करना है। Allow user to switch editor, ठीक है, तो नो करना है आपको, क्योंकि यूज़र रहेगा वो एडिट जाके आपकी जो भी आपका आर्टिकल रहेगा उसे यहाँ पर वो एडिट कर सकता है, तो हमें यहाँ पर नो करना है, उसे हमें राइट्स नहीं देनी है, ठीक है गाइस। उसके बाद हम लोग देख लेंगे यहाँ पर, जैसे यहाँ पे पोस्ट व्यू ईमेल करके दिया गया है, तो ये जो है आपका ये जो मेल सर्वर है ये आपको जैसा दिया गया है वैसे ही रखना है, ठीक है। सिंपल हम यहाँ पर जैसा है वैसे ही रखेंगे, इसमें कुछ आपको चेंजेस नहीं करना है, क्योंकि ये जो मेल सर्वर है आपको ऑटोमेटिकली फिल करके दिया गया है गाइस। ओके, तो आते हैं नेक्स्ट में, जैसे आप यहाँ पर रीडिंग में जाओगे, ठीक है, रीडिंग में हम लोग आ जाते हैं, यहाँ सिंपल क्लिक कर लेंगे, ठीक है। तो रीडिंग में आके आपको आप जो व्यूवर्स रहेगा उसको रीडिंग प्रेफरेंस किस तरह से दोगे वही Setting आपको यहाँ पर करना है। जैसे आपको यहाँ पर your home page display, तो योर लेटेस्ट पोस्ट, तो जो आप जो लेटेस्ट पोस्ट करोगे वो आपको फर्स्ट यहाँ पर दिखाना है, तो सिंपल आप योर लेटेस्ट पोस्ट पे क्लिक कर देंगे। या आपको कोई स्पेसिफिक पेज दिखाना है तो आप वहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो, आपको यहाँ पर सीधा होम पेज पे आपको देखने मिल जाएगा गाइस, ठीक है। तो हम लोग सिंपल यहाँ पर स्ट्रेटेजिक पेज पे अगर ले लेते हो तो आपको यहाँ पर जो भी आपको होम पेज दिखाना है, सैम्पल पेज दिखाना है, पोस्ट पेज दिखाना है या नहीं दिखाना है, वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर पाओगे गाइस, ठीक है। उसके बाद अगर आप नीचे आते हो तो आपको यहाँ पे blog page show at most, तो टेन पोस्ट जैसे है वैसे ही हमें रखना है, कितने पोस्ट आपको दिखाना है आप उस हिसाब से रख सकते हो, ठीक है। तो for each post in a feed include, तो फुल टेक्स्ट ही रखेंगे। ईच इंजन विजिबिलिटी, तो यहाँ पे discourage search engine from indexing this site करके मैं आपको विजिट करके यहाँ पे बता देता हूँ। जैसे हम लोग चले गए Trends Gyan dot dot com पर, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, तो ये जो इनविजिबिलिटी है ना, ये जो यहाँ पर आप सिलेक्ट करोगे, ठीक है, तो discourage search engine from indexing this site, तो इसको आपको टिक ही रखना है, यहाँ पर आपको कुछ चेंजेस नहीं करना है। उसके बाद डिस्कशन Setting में अगर आओगे आपको, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको मीन्स कमेंट के लिए अलाउ करना है, नोटिफिकेशन के लिए अलाउ करना है, तो सारी चीज़ें आप यहाँ से डिफ़ॉल्ट फॉर Setting में, डिस्कशन Setting में आप कर सकते हो। जैसे attempt to notify any blog link to from the post, ठीक है, तो ये उसको आपको अनटिक रखना है। यहाँ पे allow link notification from other blog, other blog से नोटिफिकेशन रखना है आपको कि नहीं रखना है, आप आप पर डिपेंड करता है। Allow people to submit comments on new post, तो यहाँ पे टिक ही रखना है, क्योंकि कमेंट आना बहुत ज़रूरी है आपके blogging के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अदर कमेंट Setting में अगर देखोगे तो जो आपको फर्स्ट फिफ्थ दिया गया उसको सेम एट is रखना है। जैसे comment author must Fill out name and email, जो कमेंट करेगा उसको अपना ईमेल एड्रेस और यूज़र नेम फिल करना ज़रूरी है, रजिस्टर करना ज़रूरी है, लॉगिन करना ज़रूरी है कमेंट करने के लिए, ऑटोमेटिकली क्लोज होना चाहिए कमेंट पोस्ट जो चौदह दिन पुराने हैं वो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन को आप अनटिक भी कर सकते हो क्योंकि फर्स्ट बार आपने टिक ऑलरेडी किया गया है, ठीक है। Automatically close comment on post older than fourteen days, तो जो चौदह दिन पुराने वाले कमेंट्स रहेंगे वो ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएंगे। ये आपको सिलेक्ट करके रख सकते हो या नहीं भी रख सकते हो, या आपके प्रेफरेंस के हिसाब से आप आप इजीली कर पाओगे गाइस। उसके बाद शो कमेंट्स कुकीज़, जो जो कुकीज़ रहेगा वो आपके वेबसाइट के लिए बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि कुकीज़ जो होता है ये रिकॉग्नाइज़ करता है कैचेस एंड कुकीज़, ठीक है। इसके बाद इनेबल, ठीक है, ये भी इसको जो कमेंट्स रहेगा आप नेवेस्ट कमेंट्स को आपको सिलेक्ट कर सकते हो ईजिली, ठीक है। इसके बाद नीचे आ जाते हैं यहाँ पे ईमेल मी वेनेवर, ठीक है। कोई भी अगर आप ईमेल ले सकते हो WordPress से कि अगर कोई न्यू कमेंट आता है या कुछ भी आपका कमेंट मॉडरेशन के लिए जाता है तो ये सारी चीज़ें आप टिक अनटिक यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं इसके अंदर हैं। उसके बाद आप मैक्सिमम रेटिंग वगैरह जो भी रहेगा आप आपके हिसाब से कर सकते हो। यहाँ पे आपको कुछ अवतार देना है यूज़र्स के लिए तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो कोई भी अवतार, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसमें आती है। उसके बाद हम लोग Setting के मीडिया में चले जाते हैं। मीडिया में जाने के बाद आप यहाँ पर जो थंबनेल साइज़ है उसे आपके हिसाब से आप उसका जो साइज़ है वो आप सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको कितना वेट रखना है और कितना हाइट रखनी है, तो आपके हिसाब से आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो जो भी आपने थंबनेल आपके वेबसाइट के लिए सिलेक्ट किया हुआ है। उसके बाद मीडियम साइज़ को कितना रखना है, लार्ज साइज़ को कितना रखना है, ये सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जाएगी गाइस। तो मीडिया में कुछ इतनी सेटिंग्स आपको करने की ज़रूरत नहीं है, सेम एटिस भी आप रख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं यहाँ पर जो हमारा है पेरमालिंक Setting. तो पेर, पेरमालिंक Setting में अगर मैं आपको जाके बताऊँ, मैं यहाँ पर विजिट करके बता देता हूँ, ठीक है। तो पेरमालिंक साइट में आप जाके देखोगे तो आपको किस तरह का साइट रखना है, जैसे कि आपको डे एंड नेम भी रखना है, प्लेन रखना है, या आपको मंथ एंड नेम भी रखना है आपके साइट के साथ अटैच करना है, नंबर एक रखना है, पोस्ट नेम रखना है, कस्टम स्ट्रक्चर रखना है। तो पेरमालिंक साइट में मतलब आप वेबसाइट में अगर देखोगे तो आप यहाँ पर जो कस्टम मतलब आपके हिसाब से आप यहाँ पर लिंक सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं आपको यहाँ पर एग्जांपल दूंगा कि आप सीधा प्लेन ही लो क्योंकि सिंपल जितना रहेगा उतना बेस्ट रहेगा, ठीक है। तो आप सिंपल यहाँ पर प्लेन पर ही क्लिक कर सकते हो या डेट एंड नेम फॉर्मेट ले सकते हो। तो हम इसे सेव कर लेते हैं। उसके बाद प्राइवेसी आता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके blogging के लिए भी प्राइवेसी होना बहुत ज़रूरी है गाइस। यहाँ पर आपको आपके जो व्यूवर्स रहेगा उसकी भी प्राइवेसी मेंटेन करना ज़रूरी है और आप खुद की भी प्राइवेसी मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। तो प्राइवेसी पेज आप यहाँ पर लगा सकते हो आपके वेबसाइट के लिए, ठीक है। तो प्राइवेसी चले जाके आप यूज़ दिस पेज करके या क्रिएट न्यू पेज आप बना सकते हो प्राइवेसी का। आप होम पेज पे लगाना चाहते हो तो यहाँ से इजीली लगा सकते हो, कोई इशू आपको नहीं आएगा गाइस, ठीक है।
तो ये सारी चीज़ें Setting में। उसके बाद डब्ल्यू पी सुपर कैच, तो डब्ल्यू पी सुपर कैच ये आपको बाय डिफ़ॉल्ट मिलेगा WordPress के अंदर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपके जो यूज़र्स रहता है इसकी सारी जो केजेस रहेगी यहाँ पर सेव होती है। तो ये आपके वेबसाइट को, ये आप अगर डिलीट करते हो तो आपके वेबसाइट को स्मूथली रन होने में बहुत ही काम आता है। इसके लिए आप प्लगइन का भी इस्तेमाल ज़रूर कर सकते हो। पसंद आया हो वीडियो, अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।